हेलो फ्रेंड्स, चलो आज फटाफट फटाफट देखते हैं पौधों का प्यारा पेयजल। देखिए मार्केट से ये मूंगफली लाई, इसमें मिट्टी लगी हुई होती है, हर बार ऐसा ही होता है। तो मैंने क्या किया, ये मूंगफली को एक घंटा या तो आधा घंटा पानी में भिगो कर रख दी, बाद में मसल के सारी मिट्टी उसमें से धो डाली। देखिए तो कितनी मिट्टी लगी हुई थी। तो अगर आधा घंटा भी आप भिगोगे तो निकल जाएगी। अभी देखिए पानी का रंग बदलने लगा है, पानी थोड़ा सा मिट्टी वाला यानी कि गंदा दिख रहा है। तो ये पानी है वो पौधों के लिए अमृत है, क्योंकि खेत की मिट्टी फर्टिलाइज्ड यानी कि पूरी पूरी फलद्रुप मिट्टी है ये, तो ये मिट्टी पौधों के लिए अमृत समान है। तो इसी तरह मैंने ये मूंगफली को भिगोकर ये उसको मसल कर उसमें से सारी की सारी मिट्टी निकाल दी। आप देख सकते हो अभी मूंगफली आपको स्वच्छ दिखने लगी है। ये देखिए आगे, तो ये पानी से ही देखिए ये मेरे पौधे कितने हरे भरे दिखते हैं आपको। तो छोटे छोटे पौधे के पान आप देख सकते हो कितने हेल्थी दिखते हैं। और मेरी नागरवेल देखो तो उसको खेत का एहसास होता है, ये पानी हम डालते हैं तो ये देखिए ये पानी का रंग बदल चुका है और ये पानी हमारे पौधों के लिए अमृत है। तो मैं उसका उपयोग हर बार कर, अगर ये पानी हमने ऐसे ही डाल दिया तो चिकनाहट हो जाती है और हम कहीं फिसल पड़ते हैं। तो ये पानी फेंकना मत और उसका उपयोग करना। देखिए ये पानी से ही मेरा गार्डन हरा भरा पूरे पूरा खिला हुआ आपको दिखता होगा। तो मैं ये भी दिखाती हूँ। लेकिन फ्रेंड्स ये जो मूंगफली है इसी तरह कोई कोई साग भाजी जैसे कि हमारी भाजी उसमें भी मिट्टी आती है तो उसका इसी तरह उपयोग कीजिए। ये देखिए मूंगफली अच्छे से धोकर मैंने इसमें रख ली है और जो पानी है उसका मैंने उपयोग किया है। तो देखिए कैसा है ये देखिए, अगर मैं ना बताऊं कि मेरा ये पौधा गमले में लगा है तो आपको पता ही नहीं चलेगा कि पूरा फार्म में जो बैंगन के पौधे होते हैं इतने ही हेल्दी पौधे ये मेरे गमले में है, क्योंकि मैं इसी तरह सभी खेत में से आने वाली ये मिट्टी है उसका उपयोग करती हूँ। साथ में किचन वेस्ट का फर्टिलाइज़र भी बनाती हूँ। ये देखिए अजवाइन का पान कितना अच्छा है, उसको पकोड़े के पान भी बोलते हैं। ये देखिए मेरा तोरई का है तो कितने बड़े-बड़े और हेल्थी पान है। तो इसी तरह आप भी उसका उपयोग कीजिए।